जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty and bank Nifty हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से हम लोगों ने आज के दिन ट्रेड प्लान किया था, इस डाउन मूव को हम लोगों ने प्ले किया, स्पेशली फिन nifty के अंदर, जहां पे हमारा जो 18,500 का पुट था वो तीन गुना लगभग होता हुआ दिखाई दिया। आ, मैंने आप लोगों के साथ फ्री ग्रुप में शेयर भी किया था, उसके पीछे का लॉजिक क्या था वो भी मैं ज़रूर बताऊंगा, और क्यों मेरे को सेंस है जिस हिसाब से इंडिया विक्स गिरा है और जो हमने एक फेक आउट दिया है, the bear trap जिस तरीके का हम लोगों ने बनाया है, अगर आईसीआईसीआई बैंक और रिलायंस के रिजल्ट का हमें पुश मिल जाता है तो we can see a massive up move on the upside. देखते हैं अब किस तरीके का मूव अपने को मिलता है। तो उसके लिए हम लोग सबसे पहले एनालाइज करेंगे ग्लोबल मार्केट से क्या अपने को डायरेक्शन मिलती है वो समझने की कोशिश करेंगे, और किस तरीके से हम लोग जो है इस पूरे मूव को ट्रेड कर सकते हैं वो समझने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना, और इस वीडियो का लाइक एम जो है वो है चार हज़ार लाइक, तो भाई लाइक किए बगैर कहीं भी मत जाना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं हम लोग ग्लोबल मार्केट्स की। ग्लोबल मार्केट्स बिल्कुल सुस्त हैं। आज बहुत सारे डेटा जो अमेरिका में आने वाला है और उसमें से एक इंपॉर्टेंट डेटा है वह सर्विसेज पीएमआई का। अब सर्विसेज पीएमआई अगर बहुत ज़्यादा कम आ जाता है तो रिसेशन के फियर्स आ जाएंगे, अगर वो बढ़ के आता है तो जो है इस तरीके का फियर आ जाएगा कि फेड और एग्रेसिव रेट हाइक कर सकता है। तो हमें देखना होगा कि पहले तो वो सर्विसेज पीएमआई क्या आता है, वो लगभग शाम को सात सवा सात के आसपास आएगा, और आज मैं यूएस में भी आप लोगों के साथ लाइव ट्रेड करूंगा तो उसके लिए भी तैयार रहिएगा आप लोग। बाकी आ, अगर हम देखें तो बड़ा मूव हमें देखने को मिल सकता है सर्विसेज पीएमआई डेटा के बाद, और उसके बाद हम कोई डायरेक्शनल कॉल जो है वो ले सकते हैं आइदर साइड की, तो ये थोड़ा अपने को ध्यान में रखना होगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अमेरिका जो है इस पूरे हफ्ते कंसोलिडेट किया है। डाउ अगर आप देखो सौ डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज में घूमता रहता है, नैस्डैक अगर आप देखो डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज में घूमता रहता है। तो अगर कोई इंडेक्स इतने दिनों तक कंसोलिडेट करता है, हमारे में तो आज कोई मूव नहीं आया जस्ट because हमारे जो नंबर्स आने वाले हैं रिलायंस, आईसीआईसीआई बैंक, इन नंबर्स से पहले मार्केट को एक डायरेक्शनल कॉल नहीं लेना चाहता या मार्केट पार्टिसिपेंट्स एक डायरेक्शनल कॉल नहीं लेना चाहते। बट अमेरिका में आज एक डायरेक्शनल कॉल आ सकती है स्पेशली विद द नंबर्स. तो अब देखते हैं नंबर्स किस प्रकार से आते हैं रिलायंस वगैरह के, उससे रिलेटेड मैं वीडियो आप लोग के लिए बना दूंगा। बट बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आज सर्विसेज पीएमआई डेटा अमेरिका में किस तरीके से प्लान आउट होता है। तो चलिए सबसे पहले चार्ट्स के ऊपर आते हैं और चार्ट्स के ऊपर जाने से पहले आप लोगों को मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो है आप लोगों के लिए बताना चाहता हूँ। तो एक सवाल जो बहुत सारे लोग मेरे से पूछते हैं कि लॉन्ग टर्म portfolio बनाने के लिए संचित भाई कोई मदद करो हमारी, तो आप लोगों के लिए मैं हेल्प करने के लिए एक चीज़ लेके आया हूँ और उस चीज़ का नाम है Teji Mandi. अब Teji Mandi क्या है? Teji Mandi एक SEBI registered research analyst firm है और जो आपकी लॉन्ग टर्म portfolio बनाने में मदद करता है। ये ऐसे quality stocks का portfolio है जिसे प्रोफेशनल्स की you know एक टीम जो है वो एक्टिव तरीके से मैनेज करती है और रीबैलेंसिंग वगैरह भी जो है वो करी जाती है। ठीक है, Teji Mandi Motilal Oswal की ही सहायक कंपनी है। आप लोगों को मोतीलाल ओसवाल के बारे में पता ही होगा, रामदेव अग्रवाल जी जो कि इंडस्ट्री के दिग्गज हैं, इस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में हैं और जो है वो काफ़ी फेमस हैं अपने मल्टी बैगर्स चुनने के लिए। Teji Mandi जो है आपके portfolio की साप्ताहिक समीक्षा भी करता है और ज़रूरत पड़ने पर जैसे मैंने बोला रीबैलेंसिंग भी करी जाती है। वर्तमान में Teji Mandi जो है वो निवेशकों को दो portfolio का ऑप्शन जो है वो प्रोवाइड करता है। एक है फ्लैगशिप और दूसरा मल्टीप्लायर। फ्लैगशिप जो है वो लार्ज और मिड कैप और स्मॉल कैप शेयरों का you know all over weather all weather जो बोलते हैं ना portfolio होता है, जबकि मल्टीप्लायर जो होता है वो स्मॉल कैप और मिड कैप स्टॉक से तैयार किया जाता है, जिसमें संभावित ग्रोथ स्टॉक होते हैं जो कि मोस्टली आपको अच्छे रिटर्न्स प्रोवाइड करते हैं। Teji Mandi भारत की काफ़ी किफ़ायती एडवाइजरी है। इनकी एडवाइजरी फ़ीस जो है वो महज केवल नाइन्टी नाइन रुपीज़ प्रति माह से शुरू होती है और विशेषज्ञों के साथ अगर आपको अपनी एक इन्वेस्टमेंट जर्नी को शुरू करना है तो Teji Mandi ऐप जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक और बाकी सारी इन्फॉर्मेशन आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। देखिए सबसे पहले हम लोग चार्ट्स के ऊपर आते हैं। चार्ट्स के ऊपर अगर हम बात करते हैं तो ये 15 मिनट टाइम फ्रेम मैंने आप लोगों के सामने रख दिया है nifty का। nifty का 15 मिनट टाइम फ्रेम अगर आप देखो, एक बहुत क्रिटिकल सपोर्ट, बहुत क्रिटिकल सपोर्ट जिसको तीन दिन से मार्केट डिफेंड कर रहा था, उसको मार्केट ने ब्रेक डाउन दिया। अब जितने भी सेलर्स होंगे, अभी मेरे को नहीं पता यार रिलायंस के बहुत सारे लोग इस सवाल को पूछेंगे, हो सकता है वीडियो अपलोड करने के तुरंत बाद या वीडियो अपलोड के दौरान ही रिलायंस के रिजल्ट आ जाएं और रिलायंस के रिजल्ट बहुत खराब आए, तो मैं तो ये सारा व्यू निगेट हो जाएगा। ठीक है, आईसीआईसीआई बैंक के रिजल्ट बहुत खराब है वो निगेट हो जाएगा, बट मैं वो बताने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं वो जानने की कोशिश कर रहा हूँ जो मेरे को चार्ट बता रहा है। अगर इस बाजार को गिरना होता तो आज इसके पास बहुत अच्छा मौका था गिरने का, क्योंकि तीन दिन का सपोर्ट तोड़ा है। अब इसने क्या किया, तीन दिन का सपोर्ट तोड़ने के बाद इसके पास जो पहला सपोर्ट आया that is सत्रह हजार पांच सौ पचास, उसने एग्जैक्ट वहीं से सपोर्ट ले लिया और पूरे तरीके से ट्रैप करके क्लोजिंग कहां पे दी है, लगभग सत्रह हजार छह सौ चौबीस के आसपास। अगर मैं डेटा की बात करता हूं एक्सपायरी से पहले, मंथली एक्सपायरी है, पहली चीज ये याद रखना, सत्रह सात सौ पे पुट राइटिंग हुई है।
क्वांटिटी कम है, क्वांटम कम है, बट उसके बावजूद भी सत्रह सात सौ पे पुट राइटिंग होना इट्स वेरी सिग्निफिकेंट कि सौ पॉइंट अंदर इन द मनी कोई पुट राइट करके गया है। दूसरी चीज जो डेटा में दिख रही है वो सत्रह छह सौ के आसपास है, जहां पे हम लोगों का एक जो है पूरा प्लान जो है वो बना हुआ है। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे कि क्या इस अपमूव के लिए हमें at the money calls buy करनी चाहिए। देखो, इस टाइप का जो क्लोजिंग है, इस टाइप के जो बड़े नंबर्स आने वाले हैं, आज अमेरिका का सर्विसेज पीएमआई आएगा, हमारे बड़े नंबर्स आएंगे रिलायंस और आईसीआईसीआई के, ये एक hero zero kind of situation हो जाती है और इसमें कभी भी आपको बड़ी क्वांटिटी, बड़े ट्रेड्स नहीं करने चाहिए। छोटे ट्रेड करो, छोटी क्वांटिटी से करो, थोड़ा ओटीएम प्ले करने की कोशिश करो तो बेहतर आप उस बड़े गैप अप गैप डाउन को प्ले कर सकते हो। अब हमने आज किस तरीके से प्ले किया, देखिए टेलीग्राम ग्रुप में आपको बोलता हूं आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मोर देन 89,000 से ज़्यादा हमारे मेंबर्स हैं, आप लोगों का बहुत ज़्यादा सपोर्ट हमें ऑलरेडी मिल रहा है। हीरो जीरो ट्रेड हमने 18,500 का फिन nifty का पुट दिया था दस रुपये में, उनतीस तीस का इसका हाई लगा है, तीन गुना on a non expiry day. अभी एक्सपायरी में दो तीन दिन बाकी हैं फिन nifty के, वहां पे होता हुआ दिखाई दिया और हम लोगों ने वहां पे बुक करने के लिए बोल दिया था। उसके बाद हम एक बीटीएसटी लेके गए हैं, that is nineteen one hundred call option तीन रुपए में। अब अपने को पता है अगर आईसीआईसीआई बैंक के नंबर्स अच्छे आए, जो हमें चार्ट इंडिकेट कर रहा है उसके ऊपर से नंबर्स भी अच्छे आ गए, तो I would not be surprised कि bank nifty एक बड़ा गैप अप करेगा और फिर nifty एक बड़ा गैप अप करेगा और उसके साथ हमें जो एक वेगा स्पाइक होगा, क्योंकि इस वक्त इंडिया विक्स कितना चल रहा है, ग्यारह पॉइंट छः, ग्यारह पॉइंट छः के इंडिया विक्स पे अगर बड़े गैप अप होते हैं या गैप बड़े गैप डाउन्स होते हैं, ऑटोमेटिकली आपके ऑप्शन के प्राइस स्पाइक करेंगे, क्योंकि इंडिया विक्स में एक स्पाइक हमें देखने को मिलेगा, ये बारह साढ़े बारह चला जाएगा इंडिया विक्स। तो वो चीज़ देखना बहुत इंटरेस्टिंग होगा और I would not be surprise कि अगर कोई बड़ा मूव आता है जिसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, क्योंकि चार दिन से एन आर फोर जिसे बोलते हैं नैरो रेंज फोर जो है मार्केट ने बना दिया है, तो इसके बाद मार्केट ब्लास्ट करने के लिए तैयार है। आइदर साइड वो डायरेक्शन मैं पता करने की, प्लान करने की अगर मैं चेष्टा करूं तो दिख रहा है मेरे को कि ऊपर की साइड जाने को तैयार है, क्योंकि नीचे मल्टीपल रिजेक्शंस आ रहे हैं बार बार बाजार को। ये चीज़ अपने को देखनी है। अब ये पूरा व्यू निगेट कब हो जाएगा कि अगर रिलायंस के बहुत ही खराब नंबर्स आ जाएं, आईसीआईसीआई के बहुत ही खराब नंबर्स आ जाएं, व्यू निगेट हो जाएगा। बट जब तक वो नहीं होता मेरा व्यू इंटैक्ट है, हम लोग इस चीज़ के ऊपर प्ले करेंगे। ऊपर ट्रेंड लाइन आ रही है आप लोगों के लिए, ठीक है, ट्रेंड लाइन आ रही है और इस ट्रेंड लाइन से हम लोग अगर देखें तो हमें एक चीज़ जो है वो ध्यान रखनी है कि अगर ये बाजार 17,660 के ऊपर सस्टेन करने लगे तो प्लीज़ भाई इसे शॉर्ट मत करना, फिर ये बड़े ब्रेकआउट की तैयारी करेगा और ये फिर मेरे हिसाब से सीधा जाएगा 17,770 तक। शॉर्ट आपको करना है 17,550 का लेवल मैं दे रहा हूँ एक, 17,550 का लेवल इंपॉर्टेंट है, मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे सपोर्ट लिया है। यहाँ अगर ब्रेकडाउन होता है तो हमें एक अच्छा 70 पॉइंट का मूव मिलेगा 17,480 तक का, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट और रॉक बॉटम सपोर्ट मेरे को दिखाई दे रहा है। तो ये व्यू अभी के लिए हमारा nifty में बन रहा है। banknifty की अगर मैं बात करता हूँ, थोड़ा व्यू यहाँ पे ना वीक हुआ है और रीजन क्या था, आईसीआईसीआई बैंक नंबर से पहले आईसीआईसीआई बैंक अगर आप देखो तो एक बहुत ही क्रिटिकल सपोर्ट के पास है। आवरली टाइम फ्रेम मैं लगाता हूँ तो एक बहुत क्रिटिकल सपोर्ट है 885 का, 888, 85 का बहुत क्रिटिकल सपोर्ट है, जिसके आसपास आईसीआईसीआई बैंक हवर कर रहा है। ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन ऑलरेडी दे चुका है। तो अगर रिजल्ट खराब आते हैं तो उसके लिए आईसीआईसीआई बैंक जो है तैयार है, क्योंकि ऐसा नहीं कि आईसीआईसीआई बैंक अपने 52 वीक हाई पर है जैसे एचडीएफसी था, ठीक है। 52 वीक हाई से अभी भी आईसीआईसीआई बैंक कहाँ पर है, अपने ऑल टाइम हाई से अराउंड 7-8% नीचे ही है। तो अगर रिजल्ट में कुछ पॉजिटिव सरप्राइज आया, बड़ा मूव हमें पता है आईसीआईसीआई बैंक देने की काबिलियत रखता है और उसके साथ वो बाकी बैंक्स को भी पुश करेगा, you know SBI, HDFC, Kotak और इंडसइंड के नंबर्स भी आने वाले हैं, तो it could be very interesting. But अगर 880 के नीचे आईसीआईसीआई बैंक निकलता है ना, तो पूरा हमारा जो व्यू हम बना रहे हैं, एक व्यू लेने की कोशिश कर रहे हैं, वो निगेट हो जाएगा। क्योंकि अगर मैं अब 4 घंटे का टाइम फ्रेम लगाता हूँ banknifty में, क्या आपको ये पोल एंड फ्लैग दिखाई नहीं दे रहा है क्या? क्या आपको लग नहीं रहा है एक pole and flag kind of formation यहाँ पे बनने की कोशिश हो रही है? दूसरी चीज, बाजार क्या कर रहा है, बाजार जो है एक बहुत ही क्रिटिकल सपोर्ट को होल्ड करने की कोशिश कर रहा है, क्रिटिकल सपोर्ट को होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पे जो है पिछली बार अगर आप देखो तो इसने बहुत टाइम सपोर्ट लिया था, ब्रेकआउट दिया, फेलियर हुआ, नीचे आया, नीचे से जब ऊपर गया यहाँ पे होल्ड करने की कोशिश करी, नहीं हुआ, वापस नीचे आया, दोबारा ऊपर जाने की कोशिश करी, इसी एरिया के आसपास से दोबारा नीचे आया। अब यहाँ पे डब्लू बना के ब्रेकआउट दिया इस लेवल को और अब रीटेस्ट कर रहा है, इसके ऊपर सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। छोटा टाइम फ्रेम पे अगर हम चलें यहाँ से, let's go to fifteen minute time frame, और यहाँ पे एक लेवल हम मार्क करने की कोशिश करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट और क्रिटिकल है, जहाँ पे मल्टीपल स्विंग हाइज बने हुए हैं, that is बयालीस हज़ार तीन सौ पचास, तीन सौ सत्तर। अगर इस लेवल के ऊपर ये बाजार सस्टेन करने लगता है मंडे के सेशन में, प्लीज़ जैसे मैं nifty को बोल रहा था उसी तरह banknifty को भी शॉर्ट मत करना। बड़ा अप मूव हम लोग banknifty में 43,100 तक एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर इस मूव के बाद ये निकलता है तो 700 से 800 पॉइंट की रैली हम लोग को एक्सपेक्टेड है।
ऑन the down side में जब तक ये 41,790 नहीं तोड़ता है, शॉर्ट नहीं करना है। इसके नीचे अगर ये जाता है तो अपना व्यू निगेट होगा, जहां पे हम खुल्लम खुल्ला शॉर्ट करेंगे। पहला टारगेट हम 41,730 रखेंगे, दूसरा टारगेट हम लोग रखेंगे 41,580, जो अपने को ध्यान में रखने हैं। दोस्तों आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में फिन nifty के साथ, रिलायंस और आईसीआईसीआई के रिजल्ट्स के साथ एक और वीडियो मैं आपके लिए संडे को लेके आऊंगा। तब तक के लिए thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।